दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स में ऐसे बहुत सारे कमेंट मिले हैं और साथ ही मुझे सुनने में भी आया है कि बैंक्स में जब कोई कस्टमर Home loan के लिए अप्लाई करता है तो उसे ऐसा कहा जाता है कि उसे साथ में Life Insurance पॉलिसी जरूर लेनी होगी और ये आरबीआई की ऐसी गाइडलाइन है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, आरबीआई ने सिर्फ ये गाइडलाइन जारी की है कि बैंक्स अपने कस्टमर्स को Life Insurance की इंपॉर्टेंस बताएं और उन्हें बताएं कि क्यों उन्हें लोन के साथ Life Insurance पॉलिसी लेनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि Home loan लेने के साथ साथ आपको Life Insurance पॉलिसी लेनी ही होगी। मेरा नाम है Pankaj Mathpal, certified financial planner, और आज के वीडियो में हम इस पर चर्चा करेंगे कि ये कितना जरूरी है कि आपको लोन के साथ Life Insurance पॉलिसी लेनी चाहिए और यदि लेनी है तो किस तरह की पॉलिसी आपको कंसिडर करनी चाहिए। बैंक्स आपको जब आप लोन लेते हैं तो ये बोलते हैं कि हम आपके लोन का Insurance कर रहे हैं। दोस्तों, Insurance लोन का नहीं होता है, Insurance बोरोवर का होता है, यानी कि जो व्यक्ति लोन ले रहा है उस व्यक्ति का Insurance होता है। इसका मकसद यह होता है कि लोन के टर्म के दौरान यदि बोरोवर की, कस्टमर की डेथ हो जाती है तो उस केस में बैंक को अपने पैसे रिकवर करने में दिक्कत ना आए और इसके लिए वो सलाह देते हैं कि जो बोरोवर है वो अपना Insurance करा ले। दोस्तों, जब कोई व्यक्ति 10 साल, 15 साल, 20 साल के लिए Home loan लेता है तो ऐसे में यदि उस व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो फैमिली मेंबर्स को emi पे करने में या फिर जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उसको रीपे करने में दिक्कत आ सकती है। और इस हिसाब से जब कोई लोन लिया जाता है, स्पेशली Home loan, तो उसके सामने एक टर्म Life Insurance पॉलिसी लेना शायद एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन यदि आपके पास एडिक्वेट डेथ बेनिफिट के साथ ऑलरेडी एक term insurance प्लान है तो आपको फिर अलग से पॉलिसी लेने की जरूरत नहीं है। और या फिर आप यदि ये कहते हैं कि आप बाहर से अपने हिसाब से एक term insurance प्लान लेना चाहेंगे तो दोस्तों ये भी शायद आपके लिए अच्छा हो सकता है। यदि आप जिस बैंक से लोन ले रहे हैं उनका जिस Life Insurance कंपनी के साथ टाई अप है, यदि आप उस कंपनी से भी Life Insurance पॉलिसी लेना चाहते हैं तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन पॉलिसी लेने से पहले, प्रपोजल फॉर्म साइन करने से पहले ये जरूर देख लें कि उसका प्रीमियम कितना है। यदि आप same features, same death benefit के साथ एक term insurance प्लान किसी दूसरी Life Insurance कंपनी से लेंगे तो हो सकता है कि आपका जो प्रीमियम है वो इसके मुकाबले कम हो जो पॉलिसी आप बैंक से बाय कर रहे हैं। इसके अलावा यदि आपने मन बना लिया है कि आप बैंक से ही term insurance प्लान लेना चाहेंगे तो मेरी सलाह आपको यह होगी कि आप सिंगल प्रीमियम पॉलिसी बिल्कुल ना लें, इसके बजाय आप रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी ही ऑप्ट करें। सिंगल प्रीमियम पॉलिसी में क्या होता है कि आप एक साथ पूरा प्रीमियम भर देते हैं, तो मान लीजिए कि आपका जो लोन है उसका टर्म 20 इयर्स का है, तो बैंक आपको 20 इयर्स के टर्म के साथ एक Life Insurance पॉलिसी देता है और उसका प्रीमियम जो है एक साथ सिंगल प्रीमियम में ले लेता है। अब ये जो सिंगल प्रीमियम होता है उसको क्या करते हैं, आपके लोन के अमाउंट में ऐड कर देते हैं। तो बैंक आपको ये कहेगा कि आपको अलग से प्रीमियम पे नहीं करना है, आपके लोन में ही एडजस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों एक तरफ तो आपने लोन लिया है, मान लीजिए आप 50 लाख का लोन लेते हैं और आप 50 लाख के डेथ बेनिफिट के साथ एक Life Insurance पॉलिसी बाय कर रहे हैं। अब इसका प्रीमियम मान लीजिए सिंगल प्रीमियम में 1.5 लाख रुपए आता है, तो एक तरफ आपको अपने जो 50 लाख का आपने लोन लिया है उसकी emi में इंटरेस्ट भरना है और साथ ही आपने जो Life Insurance का प्रीमियम पे किया है जो कि बैंक ने आपके लोन में जोड़ दिया है, उस पर भी आप हर साल इंटरेस्ट पे करते रहेंगे। तो यदि आपका प्रीमियम 1.5 लाख रुपए है, इंटरेस्ट ऐड करने के बाद वो और बढ़ जाएगा। इसके बजाय यदि आप रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी ऑप्ट करें तो शायद ये आपके लिए बेहतर रहेगा। साथ ही दोस्तों एक बात जानना और बहुत जरूरी है कि यदि आपने 20 ईयर का लोन लिया है तो साथ में आपकी जो Life Insurance पॉलिसी है उसका टर्म भी आपको 20 ईयर का दे दिया गया है। लेकिन यदि आप मान लीजिए 10 साल के बाद अपना लोन पूरा रीपे कर देते हैं, ऐसे में जो आपकी Life Insurance पॉलिसी है वो तब भी एक्टिव रहेगी। और यदि आप इसको सरेंडर करना चाहेंगे, आपको यदि इसकी जरूरत नहीं है, तो उस केस में या तो आपको थोड़ा सा प्रीमियम वापस मिलेगा या फिर हो सकता है कि पॉलिसी के टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से आपको कुछ भी प्रीमियम वापस ना मिले, आपकी पॉलिसी सरेंडर ही ना हो। तो ऐसे में यदि आप रेगुलर प्रीमियम वाली पॉलिसी लेते हैं तो चॉइस आपके हाथ में होती है कि आप जब चाहें तब प्रीमियम भरना बंद कर सकते हैं और आपके पॉलिसी के जो बेनिफिट्स हैं वो स्टॉप हो जाएंगे। दोस्तों Life Insurance पॉलिसी बाय करना, स्पेशली term insurance पॉलिसी, शायद आपकी जरूरत हो सकती है, लेकिन ध्यान रहे कि आप मार्केट में पॉलिसीज को कंपेयर करके, उनके प्रीमियम कंपेयर करके तभी आप अपनी जरूरत के हिसाब से एक term insurance पॉलिसी बाय करें और साथ ही सिंगल प्रीमियम पॉलिसी लेने से बचें। और यदि आप सिंगल प्रीमियम पॉलिसी ले रहे हैं तो भी आप उसको अपने लोन में ना जोड़ें, आपको उस पर इंटरेस्ट पे करने की जरूरत ना पड़े। आपके पास यदि पैसा है तभी आप बाय करें, लेकिन अगर पैसा है तो भी, क्योंकि आप इस वक्त लोन ले रहे हैं तो आप लोन कम ले लें, लेकिन आप जहां तक हो सके रेगुलर प्रीमियम वाली पॉलिसी ही लें। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों, अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर भी करें और आपने यदि हमारा youtube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो आपको जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है, जिससे आपको तुरंत वो जानकारी मिल जाती है। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद।